हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में, जहां पर आपको मिलते हैं छोटे-छोटे वीडियोस में बड़े-बड़े मल्टी बैगर्स। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं फिर से, फिर से उसी स्टॉक को कर, वापस से कवर करने जा रहा हूं जिसको मैंने पहले वीडियोस दोस्तों हर लेवल पर बनाए थे उस स्टॉक के, और आज वो स्टॉक अपने इन्वेस्टर्स को करीब करीब 400% से भी ज़्यादा का रिटर्न दे रहा है। और क्या है वो स्टॉक का नाम, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज उस स्टॉक के रिगार्डिंग एक सरप्राइज़ न्यूज़ भी है जो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, और उसके बाद ये भी बताऊंगा कि अभी जिनके पास वो स्टॉक है उनको आगे क्या करना रहेगा। और <clears throat> इसी के साथ साथ उस सरप्राइज़ न्यूज़ के लिए भी जो बुलिश है, काफ़ी ज़्यादा बुलिश न्यूज़ है, उसके लिए आपको मेरा निवेदन है कि कृपया वीडियो पूरा देखें, कंप्लीट एनालिसिस करेंगे इस स्टॉक का। तो फटाफट से जाते हैं ग्रो एप्लीकेशन में और जानते हैं इस स्टॉक के फंडामेंटल्स को। आप स्क्रीन पर अभी देख सकते हैं दोस्तों, स्टॉक जिसकी मैं बात कर रहा हूं उसका नाम है ट्राइडेंट लिमिटेड। trident स्टॉक जिसको मैंने दोस्तों हर लेवल पर वीडियो आपके लिए बनाया है। ये स्टॉक हमने आपको तब से रिकमेंड किया है जब से ये स्टॉक 14 से 15 रुपए के पास ट्रेड करता था, और उसके बाद भी, उससे पहले भी मैं मार्केट में एक्टिव था, लेकिन यूट्यूब पर एक्टिव नहीं था, वरना आपको तो उससे पहले भी ये स्टॉक मैं रिकमेंड कर देता। तो ये स्टॉक दोस्तों हर लेवल पर वीडियोस बनाए गए हैं मेरे द्वारा, आप मेरे हिस्ट्री जा कर के चेक कर लीजिए। आपको हमेशा मैंने इस स्टॉक के रिगार्डिंग बुलिश न्यूज़ दी थी, और आज ये स्टॉक 56 रुपीज़ को क्रॉस कर चुका है और अभी मार्केट भी लाइव है, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। मार्केट में अभी 9:30 बजे है और अच्छा खासा यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल रहा है। 3.2% से अभी ट्राइडेंट लिमिटेड स्टॉक प्रॉफिट दे रहा है, वो भी एक दिन में। बहुत ही बढ़िया बात है दोस्तों। और देख सकते हैं यहाँ पर अच्छी खासी वॉलेटिलिटी भी है मार्केट के अंदर इस स्टॉक के रिगार्डिंग। अभी भी दोस्तों ये स्टॉक में काफ़ी पोटेंशियल नज़र आ रहा है, और आज जिस बुलिश न्यूज़ जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो अगर मैं आपको बताऊँगा तो उससे आपको भी काफ़ी खुशी होगी जान करके, जिनके पास ये स्टॉक है उनको एक और नया कॉन्फिडेंस मिलेगा। अब बात करते हैं इसके रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की। दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर बात करें तो 9 से 9.5% का रिटर्न ऑन इक्विटी है। अर्निंग पर शेयर भी 1.24 है। डिविडेंड प्रोवाइड करती है कंपनी, और अभी भी ये कंपनी के अंदर काफ़ी ग्रोथ करने की पोटेंशियल है, क्योंकि अभी सिर्फ और सिर्फ 27,000 करोड़ की ही कंपनी है और आगे इसके अंदर अभी भी अच्छा खासा पोटेंशियल देखने की संभावनाएं बन रही है। अब बात करते हैं दोस्तों रेवेन्यू की। तो रेवेन्यू अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो एक स्टैगनेंट रेवेन्यू देखने को मिला है हमें, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है और एक कांस्टेंट परफॉर्मेंस कंपनी ने बना कर रखी है अपनी मार्केट में। हालांकि रेवेन्यू ग्रोथ नहीं हो रहा है, लेकिन <clears throat> अच्छा खासा कांस्टेंट परफॉर्मेंस बता रही है कंपनी। फंडामेंटली काफ़ी साउंड कंपनी है और हाल ही में जैसा कि पिछले वीडियोस भी आपने मेरे देखे होंगे, उन्होंने अपना ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है, जिसके कारण ऐसी उम्मीद है कि उन्हें काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट होने की संभावनाएं बन रही हैं। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इसके प्रॉफिट की। अब अब दोस्तों अगर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में भी वैसा ही स्टैगनेंट ग्रोथ देखने को मिल रहा है। ये एक नेगेटिव बात आप शॉर्ट टर्म के लिए ले सकते हैं कंपनी में <clears throat> कि इनके प्रॉफिट और रेवेन्यू में कोई ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा। टॉप लाइन बॉटम लाइन दोस्तों एकदम कंसिस्टेंट चल रही है, लेकिन <clears throat> यहाँ पर फ्यूचरिस्टिक वे में अगर देखा जाए, इनके फ्यूचर वेंचर्स जो ये आगे प्लान कर रहे हैं उसमें अगर देखा जाए तो कंपनी काफ़ी हद तक अच्छा परफॉर्म कर रही है और नेटवर्थ में भी ये कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ दिखा रही है। आप अगर चार पाँच साल पहले की बात करें तो यहाँ पर पच्चीस सौ समथिंग अराउंड करोड़ में था और आज यहाँ पर तैंतीस सौ करोड़ तक पहुँच चुका है नेटवर्थ। <clears throat> बहुत ही बढ़िया ग्रोथ दिखाया है, करीब करीब एक हज़ार करोड़ का ही ग्रोथ हो गया, आठ सौ से नौ सौ करोड़ का ग्रोथ हो गया कंपनी की वैल्यूएशन में। अब बात करते हैं प्रमोटर्स की और उनके शेयर होल्डिंग्स की। तो प्रमोटर्स का यहाँ पर दोस्तों मेजोरिटी कंट्रोलिंग स्टेक है, यानी कि 73%, और रिटेल इन्वेस्टर्स का सिर्फ और सिर्फ 24.8% फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने भी Invest किया हुआ है। तो ये एक अच्छी साइन है कि प्रमोटर्स ने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पर बच-, बेची नहीं है, बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन की हुई है। और उनके दूसरे अगर competitors की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों है वेल्सपन इंडिया, Alok industries भी काफ़ी सुर्खियों में रहता है, लोगों ने काफ़ी इन्वेस्टमेंट करके रखा है। इसके ऊपर भी मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ। और यहाँ पर Alok industries के ऊपर भी आपको मैंने कई सारे वीडियोस बताए थे जहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग की बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहती हैं, तो आपको उन वीडियोस को भी ज़रा जा कर के चेक कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया वीडियोस बनते हैं। और Alok industries पर मैं एक, एक और वापस से नया वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ, काफ़ी लंबे अरसे से अपडेट वीडियो नहीं बनाया है। तो <clears throat> मुझे ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या आप चाहते हैं Alok industries और उसके अलावा कौन से स्टॉक पर आप चाहते हैं, हम ज़रूर उस पर एक वीडियो बनाएंगे। और <clears throat> बाद में बात करते हैं अब इसके चार्ट की और एंड में उस बुलिश न्यूज़ की बात करेंगे और फिर आपको वापस से फिर से किसी अगले एपिसोड में मिलेंगे। तो फटाफट से जाते हैं ग्राफ पर। तो दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का वापस से चार्ट सेक्शन में। और ट्राइडेंट एक textile sector का दिग्गज स्टॉक देख सकते हैं, इसकी परफॉर्मेंस क्या लाजवाब परफॉर्मेंस है दोस्तों। अगर मैंने वन डे की कैंडल लगा करके रखी है और यहाँ पर स्टॉक देख लीजिए दोस्तों, क्या बढ़िया बुलिश ग्रोथ दिखाया है, यहाँ से कहाँ से कहाँ पहुँच गया है दोस्तों स्टॉक। जिन्होंने Invest किया होगा माला माल रिटर्न दिया है दोस्तों, वो भी कुछ ही महीनों में, पूरा एक साल भी नहीं हो और ये स्टॉक ने आपके पैसों को डबल और ट्रिपल तक कर चुका है। कई कई इन्वेस्टर्स ने जहाँ से कोरोना के टाइम अगर Invest किया था तो उनको तो भैया टेन टाइम्स तक रिटर्न मिल गया है, टेन टाइम्स से भी ज़्यादा शायद रिटर्न मिल गया है, क्योंकि लोवेस्ट ये स्टॉक का साढ़े चार रुपये तक गया था, चार से साढ़े चार रुपये तक का फिफ्टी टू वीक लो है कोरोना के टाइम की अगर मैं बात करूँ तो। तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न दिया है इस स्टॉक ने। अब आगे करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों स्टॉक फ़िलहाल पी रेशो के हिसाब से, अपनी सेक्टर के पी रेशो के हिसाब से ज़्यादा वैल्यूएटेड वैल्यूएटेड है, लेकिन कंपनी में भी काफ़ी हद तक पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है और फंडामेंटली काफ़ी बड़े बड़े स्टेप्स ले रही है कंपनी। तो फ्यूचरिस्टिक अगर वे में देखा जाए तो कंपनी में बहुत पोटेंशियल है। अभी फ़िलहाल मेरी आपसे यही एडवाइस रहेगी कि प्राइस में अभी एक कंसोलिडेशन फेज़ आएगा, जहाँ पर हो सकता है कि आपको स्टॉक वापस से एक कंसोलिडेटेड वे में दिखे। तो ऐसे मामले में दोस्तों अगर आप अभी Invest करना चाहते हैं तो एसआईपी ही करना बेटर रहेगा। ऐसे स्टॉक में दो दो हज़ार रुपये की आपके जो फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करके अपनी फाइनेंशियल कंडीशंस और पोर्टफोलियो साइज़ के हिसाब से मान लीजिए कि आपको दस हज़ार रुपये Invest करने हैं तो आपको दो दो हज़ार करके शुरुआत कर देनी है Invest करने की, हर महीने महीने या फिर हर हफ्ते हफ्ते जैसे आप स्टार्ट करें वैसे सही रहेगा। और इसे लॉन्ग टर्म के लिए ही दोस्तों, ऐसा स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए ही रखना बेहतर रहता है, क्योंकि इससे स्टॉक में आपको लॉन्ग टर्म में जितना रिटर्न मिलेगा उतना आपको शॉर्ट टर्म में भी नहीं मिलेगा। स्टॉक बहुत ही बढ़िया है फंडामेंटली। और अब जाते जाते जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था, बात करेंगे एक बुलिश न्यूज़ की जो ट्राइडेंट लिमिटेड के रिगार्डिंग आई है और उस न्यूज़ में क्या चर्चा की गई है सब कुछ जानेंगे। चलिए जाते हैं फटाफट से उस बुलिश न्यूज़ पर। दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे एक उसी बुलिश न्यूज़ की। सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा स्टॉक नोट एप्लीकेशन को, जहाँ पर हमें छोटे-छोटे स्लाइड्स में, छोटे-छोटे वीडियोस में और छोटे-छोटे इन्फॉर्मेशंस और लाइंस में हमें बड़े-बड़े न्यूज़ दिख जाते हैं। जैसे कि हमारे चैनल की तरह ही आपको एकदम पॉइंट टू पॉइंट न्यूज़ मिलेंगे। अगर आप उसमें अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं ट्राइडेंट होम टेक्सटाइल के बारे में। Trident's home textile division production of bath linen rose six point four four seven percent to four thousand nine hundred and two metric ton in November 2021। पिछले साल के मुकाबले दोस्तों ग्रोथ साढ़े छः प्रतिशत का है इनके प्रोडक्शन में, और प्रोडक्शन ऑफ बेड लिनिंग में भी इनका ग्रोथ है करीब करीब ढाई प्रतिशत का ग्रोथ है पिछले साल के कंपैरेटिव। इनके पेपर और केमिकल के बिजनेस में भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है 5.6 प्रतिशत का, और केमिकल्स के अंदर भी आठ production of chemicals climb to 8.68 यानी कि करीब करीब साढ़े आठ प्रतिशत का इसमें भी ग्रोथ है दोस्तों। तो ये एक नवंबर अपडेट है आपके लिए, जो नवंबर 2020 के मुकाबले नवंबर 2021 में अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है कंपनी के प्रोडक्शन वैल्यू में। और प्रोडक्शन भी तब बढ़ता है दोस्तों जब वाकई में कंपनी एक्सपांड करने वाली हो, कंपनी के सेल्स बढ़ने वाले हो। तो एक इनडायरेक्ट आपको सिग्नल है कंपनी के इस न्यूज़ के द्वारा कि हो सकता है ये कंपनी फ्यूचर में और भी अच्छे रिटर्न देने की संभावनाएं बना रही है। और दूसरी बात, जिनके पास अभी स्टॉक है, मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था उनको प्रॉफिट बुकिंग करने को, तो वो प्रॉफिट बुकिंग कर चुके हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया। और बाकी के स्टॉक्स अगर पड़े हैं तो उनको ऐसे ही रहने दीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। ये स्टॉक लॉन्ग टर्म का घोड़ा है दोस्तों, अगर आपने इसे एक या दो साल तक कर दिया होल्ड तो आपको माला माल रिटर्न लेने से कोई नहीं रोक सकता इस स्टॉक को अभी के फंडामेंटल्स को देखते हुए। ठीक है, चलिए मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोस में। हमारे वीडियोस को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। रोज़ ऐसे ही मल्टीबैगर वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। तब तक के लिए मिलेंगे फिर से किसी अच्छे एपिसोड के साथ। Happy investors, bye bye.